Happy new year guys, नए साल की बहुत बहुत बधाइयाँ। दोस्तों, साल 2020 खत्म हो चुका है और हम 2021 में आ गए हैं और इसी के साथ लोगों में नए नए आइडियाज़ और प्लानिंग भी हो गए होंगे 2021 के। दोस्तों 2020 हम सभी के लिए बहुत अच्छा नहीं गया है, जहां हमें कोरोना जैसी महामारी का सामना करना पड़ा और भी बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी है। पर दोस्तों ध्यान रहे, साल बीता है कोरोना नहीं, इसीलिए सावधान रहें। दोस्तों साल 2020 में कोई बात अच्छी रहे या नहीं रहे, पर स्पेस मिशन में तो काफ़ी तरक्की हुई है। और 2021 में स्पेस मिशन के लिए क्या प्लानिंग है इंडिया का और बाकी देशों का, यही बात करने वाले हैं आज के इस एपिसोड में। तो मेरा नाम है सौरभ कुमार, चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को। दोस्तों 2021 में जाने से पहले 2020 में हुए स्पेस प्रोग्राम की बात कर लेते हैं। 2020 में कुल 114 स्पेस फ्लाइट इवेंट्स हुए, जिसमें से 104 सक्सेसफुल रहे और 10 फेल हो गए। भारत ने तीन स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किए, C M S zero one, E O S zero one और जी सैट थर्टीन, जिसमें C M S zero one और G sat thirty communication type satellite थे और E O S zero one disaster managing system और अर्थ ऑब्जर्वेशन टाइप सैटेलाइट थे और तीनों ही सक्सेसफुल रहे। दोस्तों अब बात करते हैं 2021 में होने वाले कुछ स्पेस प्रोग्राम के बारे में। अगर आपने मेरा 4G network on moon वाला वीडियो देखा है तो आपको याद होगा उसमें मैंने एक स्पेस प्रोग्राम के बारे में बोला था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वेट क्या कर रहे हो यार, अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इस वीडियो के बाद आप उसको देख लीजिएगा। वहां से आपको एक स्पेस प्रोग्राम के बारे में पता चलेगा जिसका नाम है आर्टेमिस वन। इसमें कुछ एस्ट्रोनॉट को मून पर भेजा जाएगा डीप स्पेस में ट्रैवल का एक्सपीरियंस करने के लिए, और इससे हमें सर्वाइवल में क्या मुसीबत होने वाले हैं इसका पता करने के लिए भी। वैसे प्लानिंग है 2024 में कुछ एस्ट्रोनॉट के ग्रुप को मून पर भेजकर एक सर्वाइवल टेस्ट करने के लिए, लेकिन इसको हम स्टार्टिंग में एराइन नाम के स्पेसक्राफ्ट में बैठ के मून का चक्कर लगाएंगे। लेकिन यह प्रोग्राम को लॉन्च करने में अभी थोड़ा समय है, मतलब कि ये 2021 में थोड़ा सा लेट से होने वाला है। अब बात करते हैं मार्स मिशन की। तो फरवरी में कई देश मार्स मिशन करने वाले हैं, जिसमें से द यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का अल अमल स्पेसक्राफ्ट है, जो अरब का फर्स्ट इंटरप्लेनेटरी मिशन होने वाला है। यह 9 फरवरी को मार्स के ऑर्बिट में पहुंच जाएगा और 2 साल तक मार्शियन वेदर और गायब हो रहे एटमॉस्फेयर को मॉनिटरिंग करेगा। अल अमल के अराइविंग के कुछ ही हफ्तों के बाद चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन का ताइनवेन वन मार्स के ऑर्बिट में पहुंच जाएगा। इस रॉकेट में एक ऑर्बिटर और एक रोवर लगा हुआ है। अगर चाइना का यह मिशन सक्सेसफुल होगा तो चाइना मार्स पर मिशन करने वाला थर्ड कंट्री बन जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट कंट्री इंडिया है। इसका उद्देश्य है मैपिंग और सरफेस पर मिनरल कंपोजिशन ढूंढना और पानी के ऊपर भी खोज चलेगा। इसके बाद नासा का परसिवरेंस रोवर 18 फरवरी को मार्स के जेज़ेरो क्रेटर में लैंड करेगा। वह मार्स पर एंशिएंट लाइफ के बारे में वहाँ की मिट्टी या फिर वहाँ के क्रेटर से पता लगाएगा।
नेक्स्ट स्पेस प्रोग्राम है जेम्स वेब टेलीस्कोप। यह हबल टेलीस्कोप का ही एक उत्तराधिकारी यानी कि सक्सेसर है। इसको 2007 में ही लॉन्च करने का प्लान बनाया गया था, लेकिन पथरीला रास्ता होने के कारण इसके लॉन्चिंग में 14 साल का लेट हो गया, मतलब कि 14 साल डिले चल रहा है। हबल टेलीस्कोप ने हमें स्पेस के कई अमेजिंग व्यूज़ दिए हैं विजिबल लाइट और अल्ट्रा वायलेट रीजन में, पर जब हमें और डिस्टेंस तक देखना हो तब रास्ते में गैस या क्लाउड आ जाते हैं जो विजिबल लाइट या अल्ट्रावायलेट लाइट के कम वेवलेंथ के चलते ब्लॉक हो जाते हैं। इसीलिए Webb telescope infrared wavelength band पर फोकस कर रहा है, जिससे हमें ब्रह्मांड में और अधिक दूर तक देख सकते हैं। इसका प्राइमरी मिशन होगा गैलेक्सी के आखिरी छोर से आने वाले लाइट्स को देखना, जिससे स्टार प्लैनेट्स गैलेक्सी के फॉर्मेशन के बारे में पता चलेगा। वेब टेलीस्कोप को 31 अक्टूबर एरियन 5 रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। ISRO Indian Space Research Organisation March 2021 में अपने तीसरे मून मिशन यानी कि चंद्रयान 3 को लॉन्च करने की योजना बना रहा है। चंद्रयान 1 को 2008 में लॉन्च किया गया था और यह one of the major mission था इंडियन स्पेस प्रोग्राम का। इसमें एक ऑर्बिटर और एक पेनिट्रेटर प्रोब था। यह वर्ल्ड में फर्स्ट मिशन था जिसने यह कंफर्म किया कि मून के सरफेस पर वाटर प्रेजेंट है। अनफॉर्चुनेटली एक साल बाद ही कनेक्शन लो हो गया और सैडली सिमिलर चंद्रयान 2 के साथ भी वही हुआ। चंद्रयान 2 में एक ऑर्बिटर, लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान था। कुछ महीनों के बाद ही चंद्रयान 3 की अनाउंसमेंट कर दी गई थी। इसमें एक लैंडर और एक रोवर है। ऑर्बिटर पिछले मिशन का ही यूज़ किया जाएगा जो कि फंक्शन में है और हमें डाटा प्रोवाइड कर रहा है। चंद्रयान 3 का रोवर चंद्रमा के साउथ पोल के एटिकन बेसिन को टच करेगा। ऐसा माना जाता है कि मून के इस हिस्से में वाटर सब सरफेस आइस में चेंज है और अगर ऐसा है तो स्पेस सर्वाइव में यह काफ़ी यूजफुल होगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अगर इन स्पेस प्रोग्राम्स में कोई अपडेट आता है या फिर कोई चेंजेस होगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स फैमिली में, और ऐसे ही साइंस फैक्ट्स जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Quantum Duniya को और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तब तक के लिए take care, happy new year, जय हिंद।